चेतेश ठाकूर तीस रन बनवले. पुन्हा आपण जाऊया कॉमेंट्री बॉक्समध्ये ज्या ठिकाणी सज्ज आहेत Saizad Shaikh. Back to the commentary box.
Thank you धन्यवाद thank you so much Hemant Patil. Yes दोस्तों, एक बेहतरीन आवाज के मालिक कामन परिसर के एक दिग्गज कमेंटेटर और तारीफ इसके लिए होगी इनकी कि ये डे और नाइट दोनों ही कर रहे हैं। क्या स्टेमिना है। जिस वक्त चितेश ने स्टेमिना की बात की तो हमें आपकी यादें जरूर ताज़ा हुई हैं हेमंत। गए साल ये हालत हमारी थी, छह गेंदे दिन और छह गेंदे रात।
देख देख राजू को दो सौ चेतेश को चार सौ
राजू आपके लिए दो सौ रुपए की इनामी राशि, चेतेश आपके लिए इनामी राशि चार सौ रुपए की। आइए प्लीज कलेक्ट कर ले।
और ये देख अक्षय को
अक्षय आपके लिए दो सौ रुपए की इनामी राशि,
अरे रोशन को चार सौ।
रोशन आपके लिए चार सौ रुपए की इनामी राशि।
ए चेतेश त्यांच्यावर घे पैसे. राजूचा पण दोनशे घे ना तुझा चारशे घे. हा कोण आहे? कोण कोण उतरला?
इस यस इस बीच ये पहली गेंद तेज तर्रार गेंद थी, बिल्कुल तेज गति की गेंद थी, सुरक्षित डॉट के रूप में।
ए चेतेश ए राजूला पण दोनशे दे.
चार ओवरों का ये मुकाबला इस वक्त खिलाया जाएगा। पहली गेंद रही इस वक्त डॉट के रूप में। अभिजीत स्ट्राइक पर है। इससे पहले की मैच में शानदार 49 रनों की पारी खेली थी इस खिलाड़ी ने, वही खिलाड़ी इस बार मिस टाइमिंग शो गेंद हवा में है, लेकिन नो मैंस लैंड पे गेंद गिरती हुई। जब तक के पॉइंट के खिलाड़ी आकर गेंद को फील्ड करते, थ्रो करते, कीपर ने गेंद को फील्ड किया था। बिल्कुल एक रन के साथ अकाउंट यहां पर अभिजीत ने खोला है जरूर। अभिजीत और संजय इस तरीके की जोड़ी विकेटों के बीच में नजर आती हुई। नव
नवयुवक
नव युवक टीम एक मैच जीत चुकी है, दूसरे मैच की अगर बात करें तो जीत के लिए जरूर टारगेट सेट करेगी।
चार ओव्हर का थांब.
अब देखना यह है कि इस वक्त गेंदबाज भावेश चौधरी एक अच्छे अनुभव से भरपूर गेंदबाज है। इस बार देखिए पॉइंट पर खेला गया स्ट्रोक, नजदीकी मामला, थ्रो बहुत बढ़िया था, लेकिन कीपर की मैं जरूर यहां पर प्रशंसा करूंगा, अपने आप को झोंक दिया, गेंद को पीछे नहीं जाने दिया, लेकिन बैकअप था पीछे, स्टंपिंग रनआउट का चांस जरूर था, लेकिन चलिए जीवनदान मिलता हुआ।
ओमकार.
अभिजीत की अगर बात करें तो अभिजीत यहाँ पर ज़रूर एक इतिहास रचने की कोशिश करेंगे। आज के दिन ये खिलाड़ी ज़रूर ज़रूर मैन ऑफ़ द सीरीज़ की रेस में नज़र आता हुआ। जिस तरीके से हमने कहा, पहले दिन भावेश पवार रहे, दूसरे दिन मुदस्सिर खान रहे, तीसरे दिन श्रीकांत शेट्टी रहे, चौथे दिन अयूब शेख रहे, पाँचवें दिन अभी भी खोज जारी, पांचवी नाइट अभी भी खोज जारी। इस बार देखिए तेज तर्रार गेंद थी, आड़े बल्ले से खेलने का प्रयास किया, बैट और बॉल की मुलाकात यहाँ पर नहीं हुई, सुरक्षित डॉट के रूप में कीपर ने गेंद को फील्ड किया और इस डॉट डिलीवरी के साथ अच्छा कमबैक भावेश का देखने मिलता हुआ। चार गेंदे कर चुके हैं, चार गेंदों में महज दो रन खर्च किया है, इससे ज्यादा कुछ नजर नहीं आता हुआ। भावेश इसीलिए यहाँ पर जाने और पहचाने जाते हैं अपने गेंदबाजी के माध्यम से। यस, उनके जो भाई हैं, बंधु हैं, उनकी तरफ से उनके लिए शूज पूमा के यहाँ पर जरूर प्रदान किए जाएँगे अगर क्लीन बोल्ड के रूप में विकेट लेते हैं तो। इस बार देखिए क्लीन बोल्ड, यस, यानी शूज अब देना पड़ेंगे। दुर्गेश ने ये गिफ्ट हैम्पर अपने भाई के लिए रखा था और वो खुद टीम में खेल रहे हैं। उन्होंने खुद हमसे कहा कि शहजाद सर अगर यहाँ पर भावेश विकेट लेंगे तो उन्हें शूज जरूर प्रदान किया जाए। यस अंपायर कुछ,
हा, कोण उतरला या? विचार विचार ना.
yes belts, belts, yes sir Rajesh sir आपको बेल्ट्स की जरूरत है?
ए मच्छिंद्र राहिला नवीन बॅच.
यस सर बेल्ट्स मैं रिक्वेस्ट करूँगा यहाँ पर अनिल वाघेला सर एक बेल्ट्स का इंतजाम करें। अंपायर्स अक्सर जब चलते हैं तो उनका किट देखिए किस प्रकार का होता है। बेल्ट्स होते हैं, काउंटर होता है उनके पास, टेप होता है विकेट की लंबाई मापने के लिए, ये किट होता है अंपायर्स का।
ए खाली नको उतरू ए पॅनिटी लागेल. नाही ते सारखं सारखं खा खाली उतरतात ना. ते बॅगमध्ये
आइए अनिल वाघेला सर, ये एक परफेक्ट अंपायर की पहचान होती है कि उनके पास किट में क्या-क्या होता है। सबसे पहले एक व्हाइट टी शर्ट होता है या शर्ट होता है, कैप होती है व्हाइट या ब्लू कलर की, नाइट में ब्लू कलर की कैप पहनी जाती है, डे में अगर हम बात करें तो बिल्कुल व्हाइट कलर की कैप होती है। काउंटर होता है उनके पास, क्लिप होती है कोई भी वस्तु को लटकाने के लिए, और एक मेजर टेप होता है विकेट की लंबाई और पॉपिंग क्रीज की जो साइज होती है उससे मापने के लिए। ये होता है पूरा के पूरा एक किट अंपायर का। कमेंटेटर की किट की अगर बात करें तो कुछ नहीं, बिल्कुल सिर्फ उनके पास एक बुक होती है, वो बुक में उनके पास रिकॉर्ड्स होते हैं, वो रिकॉर्ड्स आधे से ज़्यादा कमेंटेटर के माइंड में होते हैं। ये कमेंटेटर की होती है पहचान और उनके किट की। स्कोरर की अगर बात करें तो स्कोरर्स के किट्स किस प्रकार के होते हैं? स्कोरर के किट्स होते हैं, उनके पास स्कोर बुक, साथ ही साथ पाँच कलर्स की पेन और पेंसिल और रबड़, ये किट होता है स्कोरर का। ये क्रिकेट के जब भी टूर्नामेंट्स होते हैं तो ये किट्स के साथ सभी ऑर्गेनाइजिंग टीम यानी यस ऑर्गेनाइजिंग की जो टीम होती है, ये सभी क्षेत्रों से अंपायर्स कमेंटेटर को आमंत्रित करती है। इस बार देखिए अच्छी गेंद रही, सुपर डिलीवरी, मच्छिंद्र बल्लेबाजी की कमान पर है, गेंद रही डॉट के रूप में और क्या किफायती गेंदबाजी की है भावेश ने, दो रन देकर एक विकेट। ये मैच यहाँ पर स्टार्ट होता हुआ। नव युवक की अगर बात करें तो इस क्षेत्र में ये दूसरी बार टूर्नामेंट खेलने वाली टीम नजर आती हुई और पहली मैच में जो इन्होंने धमाकेदार एंट्री की है, बिल्कुल नसीरुद्दीन शाह की एक पिक्चर थी, फटा पोस्टर निकला हीरो, उसी तरीके से इनकी धमाकेदार शुरुआत हुई, फटा पोस्टर और निकली इनकी टीम न्यू नव युवक ये टीम। और बेहतरीन परफॉर्मेंस के साथ इनके खिलाड़ियों ने अच्छा कॉन्फिडेंस के साथ साथ अच्छा परफॉर्मेंस किया। पहली मैच मैच जरूर इन्होंने जीती है और दूसरी मैच के लिए इस वक्त उनके बल्लेबाज विकेटों के बीच में पसीना बहाते हुए संजय और उनका साथ देते हुए मच्छिंद्र, इस तरीके की जोड़ी है। और जो होनहार खिलाड़ी थे इस प्रतियोगिता में, जिस तरीके से मैन ऑफ the series की रेस में दौड़ रहे थे बल्लेबाज, वो आउट हो चुके हैं पहले खिलाड़ी के रूप में अभिजीत। बिल्कुल अभिजीत ने कुछ खासा प्रभावित नहीं किया, एक रन बनाए और चार गेंदों का सामना किया, अपना विकेट जाया किया और एक रन से ज्यादा कुछ नहीं।
वरती करायचा चांगलं होतं त्याने खाली
अगली गेंद लेकर तैयार होते हुए फिर से एक बार नए गेंदबाज आए हैं अपनी टीम की ओर से अभिजीत।
मला मला जाम त्रास
अजीत गेंदबाजी की जिम्मेदारी संभालते हुए परफेक्ट ऑलराउंडर की भूमिका अपनी टीम में निभाते हैं और इस क्षेत्र में ये टीम का नाम काफी चलता हुआ और हाल ही में इनका टूर्नामेंट था और बहुत ही बढ़िया तरीके से टूर्नामेंट को सजाया था इन्होंने। इस बार देखिए नेचुरल स्विंग इस वक्त देखने मिलती हुई गेंद रही डॉट के रूप में। इसी तरीके से अगर गेंदें डॉट होती रही तो फिर यहाँ पर नव युवक जो टीम कासर वडोली की है ये थोड़ी सी बैकफुट पर आ सकती है। इस टीम की अगर बात करें तो काफी टाइम तलक के पहले इन्होंने प्रैक्टिस की, उसके बाद एक स्क्वाड बनाया, एक मैनेजर हायर किया और फिर उसके बाद एक कोच को रखा और उसके बाद फिर ग्राउंड पर उतरे। इस बार ये गेंद तेज तर्रार गेंद करने की चाहत, लेकिन गेंद परिवर्तित होगी डिक्लेयर जोन की तरफ। अंपायर का इशारा आता हुआ एक रन, एक रन से ज्यादा कुछ नहीं। इस एक रन के साथ रनों की जो रन संख्या है वो कन्वर्ट होती हुई जा पहुँची है तीन रनों पर।
हो ना.
येते का तो? मला वाटत नसेल प्रॅक्टिस.
अभिजीत फिर से एक बार सज्ज होते हुए। अभिजीत की अगर बात करें तो परफेक्ट ऑलराउंडर है। अजीत अजीत अच्छी लय में गेंदबाजी करते हैं।
यादव का काय ना?
फुल टॉस गेंद थी, प्रहार करने की कोशिश ज़रूर की थी, लेकिन महज एक रन एक रन से ज़्यादा कुछ नहीं। रडार में गेंद थी, इस गेंद को जूसी फुल टॉस गेंद कहा जाता है। कमर से और बिल्कुल थाइज के बीच में डाली गई ये गेंद। घुटनों से ऊपर और कमर से नीचे। ये मनपसंद गेंद होती है बल्लेबाजों की। इस गेंद पर बड़े से बड़े हिट देखने मिलते हैं, लेकिन इस वक्त सिंगल सिंगल से ज़्यादा कुछ नहीं। इस एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ स्कोर जा पहुँचा है चार रनों पर। शॉर्ट पिच गेंद थी, पुल ज़रूर किया है, गेंद जाती हुई मिड विकेट बाउंड्री की तरफ़, अंपायर का इशारा चार रन। शॉर्ट पिच गेंद, ये गेंद अच्छी भी मानी जाती है। इस गेंद को बल्लेबाज पसंद भी करते हैं, लंबे हिट लगाने में माहिर होते हैं जो खिलाड़ी। शॉर्ट पिच गेंद का मतलब क्या होता है? आपके पास गति अच्छी हो, तेज तर्रार गेंदबाज अगर आप हो तो फिर आप शॉर्ट पिच गेंद करें। अगर आपके पास गति की जरा सी भी कमी हुई तो फिर बल्लेबाज इस गेंद को नहीं बख्शे, जिस तरीके से यहाँ पर हिट लगाया है बल्लेबाज संजय ने। संजय की अगर बात करें तो निजी छह रनों पर इस वक्त बल्लेबाजी कर रहे हैं एक चौके की मदद से, और चार गेंदों का सामना अब तक उन्होंने किया है। स्कोर की अगर बात करें तो आठ रन स्कोर कार्ड पर दर्शाता हुआ एक विकेट के नुकसान के बाद पहले बल्लेबाजी करती हुई नव युवक टीम कासर वडोली। इनका मुकाबला है राजाबाई स्पोर्ट्स कोलीवाड़ा टीम के साथ। इस बार देखिए मजबूर कर दिया था फ्रंट फुट पर निकलने के लिए, बैट को स्विंग करने के लिए इस वक्त गेंदबाज अजीत ने गेंद रही सुरक्षित डॉट के रूप में। इस डॉट डिलीवरी के साथ अच्छा कमबैक यहाँ पर देखने मिलता हुआ अजीत के माध्यम से। अब तक के पाँच गेंदों में छह रन खर्च किए हैं। अच्छी लाइन और लेंथ की इनकी गेंदबाजी ज़रूर देखने मिली। इस बार अजीत की अगली गेंद और इस बार एक और डॉट डिलीवरी ओवर की हुई है समाप्ति। अब तलक के जिस तरीके से कप्तान ने टॉस जीतने के बाद गेंदबाजों पे भरोसा जताया था, राजाबाई स्पोर्ट्स कोलीवाड़ा टीम के कप्तान बिल्कुल विशाल वैती ने, और उस कप्तान की जबान पर उस कप्तान ने जो भरोसा जताया था उस पर खरे उतरते हुए इस वक्त सभी गेंदबाज। पहली ओवर भावेश बहुत ही बढ़िया, दो रन एक विकेट। दूसरी ओवर अजीत बिल्कुल विकेट नहीं लिया लेकिन छह रन खर्च किए हैं। अब तीसरी ओवर की ज़िम्मेदारी किसके कांधों पर? यस, सजेशन के लिए यहाँ पर ज़रूर बबलिया को बुलाया गया है, उनसे राय मशवरा लिया जा रहा है बबलिया से कि गेंदबाजी किसे दी जाए। यस, कप्तान ने गोलू पर भरोसा जताया है। परफेक्ट ऑलराउंडर की भूमिका निभाने वाला खिलाड़ी, इससे पहले की मैच का मैन ऑफ द मैच का हकदार रहने वाला खिलाड़ी गोलू इस वक्त गेंदबाजी की कमान पर नजर आता हुआ। बबलिया की अगर बात करें तो इन्हें टीम में वाइस कैप्टन से कैप्टन से ज्यादा इन्हें अहमियत मिलती है।
एक अनुभव होना ज़रूरी और लक लेकर चलते हैं, क्योंकि जब भी हमने विशाल वैती जी से बात की है, जो कि इस टीम के कैप्टन है तो हमें बताते हैं कि ये हमारे लिए लक्की चाम है। टॉस उड़ाने भी आते हैं तो साथ में लेके आते हैं, यानी अलग ही कुछ मोहब्बत है विशाल वैती को यहाँ पर बबलिया से। गोलू की पहली गेंद। ओ हो हो हो, लगभग बारह बज के पच्चीस मिनट पर डाली गई ये गोलू की गेंद जागते रहोगा आदेश देती हुई। कीपर के दास्तानों में सुरक्षित डॉट के रूप में। इस खिलाड़ी की अगर बात करें तो वाकई में कम उम्र में ज़्यादा नाम कमाने वाला ये खिलाड़ी और आने वाले वक्त में ये ज़रूर प्रोफेशनल क्रिकेटरों की सूची में शुमार होगा। एक स्टाइलिश खिलाड़ी है। इसी बीच अगली गेंद है। इस बार देखिए पुल किया है, गेंद जाती हुई मिड विकेट के क्षेत्र में खूबसूरत catch. Oh what a catch catch of the night. बड़ा विकेट का पता हुआ है, क्या कैच पकड़ा है। मेरे ख्याल से दुर्गेश वहाँ पर मौजूद है। यस दुर्गेश, क्या कैच पकड़ा है। गोलू की गेंद पर मोहर लग चुकी थी, लेकिन अपने हाथों से पोंछकर उसे कैच में कन्वर्ट किया। बड़ी विकेट हाथ लगी है। सेट बैट्समैन आउट हो चुके हैं मचेंद्र, जो कि तीन गेंदों में एक रन बनाकर पवेलियन की तरफ़ लौटते हुए। बहुत ही बढ़िया कवरेज टीम की मैं प्रशंसा ज़रूर करूँगा। साईप्रीत, क्या बेहतरीन कवरेज किया है। ऐसे कैचेस बहुत कम देखने मिलते हैं। दुर्गेश ने इस कैच को पकड़ा, गोलू को दिलाई सफलता। क्या गोलू मैडन ओवर करने वाले गेंदबाज बनेंगे, ये देखने वाली बात ज़रूरी, क्योंकि अब तक के सेलफोन की अगर बात करें तो एक सेलफोन चेतेश को गया है और अभी तलक के कोई भी गेंदबाज मैडन ओवर कर नहीं पाया है। कोई भी गेंदबाज यहाँ पर मैडन ओवर की सूची में शुमार नहीं हुआ है। मौका है गोलू के पास, क्या गोलू हो पाएँगे मैडन ओवर करने वाले गेंदबाज? ओ what a delivery, क्या बात है, गति में मिश्रण। मैंने पहले ही कहा था इस गेंदबाज के पास वैरायटी से भरपूर, जिस तरीके से पाकिस्तान के एक गेंदबाज थे वसीम अकरम, वो पाँच छह गेंदे छह किस्म की करते थे और गोलू के पास भी कुछ उसी तरीके की क्षमता नजर आती हुई, हर गेंद पर कुछ वेरिएशन करते हैं, हर गेंद पर कुछ ना कुछ परिवर्तन करते हैं, स्विंग करते हैं, फुल लेंथ डिलीवरी रखते हैं, शॉर्ट पिच करते हैं, लेग ब्रेक करते हैं, ऑफ़ ब्रेक करते हैं। यानी ये खिलाड़ी कम उम्र में ज्यादा सीखता हुआ। इस बीच ये गेंद, इस बार देखिए मैंने पहले ही कहा था ये खिलाड़ी बन सकता है पहली मैडन ओवर करने वाला। गेंदे अब तलक के गोलू की हो चुकी हैं चार। बल्लेबाज को अब करना पड़ेगा विचार, अगर एक आधा सिंगल नहीं लिए तो फिर गोलू आपको इसी तरीके से अपनी गेंदों पर डॉट कराते रहेंगे और पहले मैडन ओवर करने वाले गेंदबाज के रूप में उभर के आएँगे जरूर। फिर से एक बार गोलू लंबे रनअप के साथ गेंदबाजी करना पसंद करते हैं। चार गेंदे डॉट कर चुके हैं, एक विकेट अब तलक के हासिल किया है गोलू ने। गोलू की अगली गेंद इस बार देखिए, चलिए बैट पर आई है गेंद, एक रन मिलेगा जरूर, पैरों पे डालना ये भारी पड़ता हुआ सिंगल, एक रन, एक रन से ज्यादा कुछ नहीं। स्कोर की अगर बात करें तो रनों की रन संख्या इस वक्त जा पहुँची है नौ रनों पर। तीसरा ओवर प्रगति पथ पर है। नव युवक की अगर बात करें तो पहली मैच में जो जोश दिख रहा था, वो शायद मेरे ख्याल से चार्जिंग खत्म हो चुकी है। चार्ज होना पड़ेगा। गेंदें बची है सिर्फ़ सात। सात गेंदों में अगर आपकी बैटरी फुल नहीं रही तो आपका स्कोर बनेगा कम। और जब स्कोर कम होगा तो फिर गेंदबाजों के अकाउंट में ये रनों की जो रन संख्या है वो कम होगी। यस अब तक के जिस तरीके से हमें पता चल रहा है कि हाईएस्ट स्कोर तो हमने बहुत देखे हैं, लेकिन लोएस्ट स्कोर में क्या यहाँ पर नौ युवक की टीम को रोकने में राजाबाई स्पोर्ट्स कोलीवाड़ा कामयाब हो पाएगी या नहीं? यस जब से अश्विन ने एक मंकड़ विकेट लिया था, मंकी विकेट लिया था, उसके बाद गोलू को उसकी हवा लगती हुई।
आणि एक चौकार आले फक्त
इस बार देखिए क्लासिकल ड्राइव करने की कोशिश, और यहाँ पर ओहो हो मेरे ख्याल से कीपर को चोट आई है। पहले ग्राउंड के अंदर पानी की व्यवस्था करें, ताबड़तोड़ कमेटी मेंबर्स बैलेंस आउट हुआ और उसके बाद यहाँ पर वो गिरे हैं और वो भी सर के बल गिरे हैं।
अरे नाही दाखव दाखव काहीच नाही कसं पडलं बघू ना.
एक्शन रिप्ले में हम देख सकते हैं किस तरीके से गेंद को फील्ड किया गया था।
अरे दाखव मी बोलतो तुला दाखव कायच नाही. कसं पडलं बघू तर दे.
अगर अंपायर ज़्यादा चोट लगी हो तो खिलाड़ी को ग्राउंड के बाहर निकाल दे प्लीज़।
रन किती येत नाही बोला
रिस्क नहीं लेना है। ग्राउंड के बाहर अगर ज़्यादा लगी हो चोट तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि ग्राउंड के बाहर भेज दें। यस सर रिप्लेसमेंट ताबड़तोड़ रिप्लेसमेंट रिस्क नहीं लेना है, क्योंकि आगे आपका फ्यूचर ब्रॉड है, आपको बहुत सारे मैचेस खेलने हैं तो हम नहीं चाहते कि एक आधा मैच के लिए आप इतना अपने आप को चोटीला कर लें। चलिए, इसे कहते हैं एफर्ट। अगर ज़्यादा चोट नहीं लगी है तो फिर, क्योंकि टेनिस क्रिकेट हो या लेदर क्रिकेट हो, सबसे पहले सेफ्टी को मार्क्स दिए जाते हैं, पॉइंट्स दिए जाते हैं। सेफ्टी की अगर बात करें, यस सर, मेरे ख्याल से बारहवें खिलाड़ी की यहाँ पर ज़रूरत ज़रूर है। यस सर, बारहवें खिलाड़ी को ग्राउंड के अंदर बुलाया गया है ज़रूर। ओवर की हुई है समाप्ति। स्कोर की अगर बात करें तो स्कोर इस एक रन के साथ जा पहुँचा है दस रनों पर। दस रन हाईएस्ट स्कोर तो हमने देखा 70 85 रन चार ओवरों में, लेकिन लो स्कोर की अगर बात करें तो लो स्कोर करने वाली जो टीम रही थी वो टीम लगभग 28 रनों पर सिमटी हुई नज़र आई थी। लगता है उसका रिकॉर्ड क्या यहाँ पर ब्रेक करेगी टीम राजाबाई स्पोर्ट्स कोलीवाड़ा। स्कोर की अगर बात करें तो रनों की रन संख्या इस वक्त दर्शाती हुई सिर्फ़ और सिर्फ़ 10 रन।
तेराचा प्रोजेक्टेड स्कोर
जिस तरीके से हम देख सकते हैं प्रोजेक्टेड स्कोर कितना दिखा रहा है। यस तेरह रन। तेरह रन है। लेकिन इस टीम की मैं तारीफ़ करूँगा। इस टीम ने पहली मैच में जो शुरुआत की थी, वो बहुत बढ़िया लाजवाब। स्कोर है दस रन। क्या बात है। गोलू गोलू को मालूम है कि रन कितने हुए हैं, स्कोर कितने हुए विकेट कितने गए लेकिन ये हमसे ज़रूर थोड़ी सी मेहनत करवाते हुए।
सैजाद नेक्स्ट मॅचसाठी कॉल करायचा आहे.
यस नेक्स्ट मैच के लिए मैं आमंत्रित करना चाहूँगा दोनों ही टीम के कैप्टन आपको आमंत्रित किया जाता है नरेश स्पोर्ट्स कैप्टन और साथ ही साथ yes Roshan royal captain
Roshan नाही रे ओला स्पोर्ट बोल ओला ओला
Ashtavinayak Ola Ola sports Ola जिसने अच्छी अच्छी टीमों को खोला। आइए ओला।
ए बबल्या बबल्या संदेश
गेंदबाजी का जिम्मा इस वक्त ओ हो हो तरकशों के तीर में से इस वक्त गोल्डन तीर का इस्तेमाल। सब लोग सिल्वर तीर का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इस वक्त विशाल वैती जी ने गोल्डन तीर, गोल्डन भी नहीं, मैं तो कहूँगा डायमंड का तीर इस्तेमाल किया है। बबलिया गेंदबाजी की कमान पर।
ए संदेश नाव आहे का
संदेश, जिन्हें प्यार से हम बबलिया कहते हैं, उन्हें इस वक्त गेंदबाजी की ज़िम्मेदारी थमाई जा रही है। सज्जे होते हुए अपने बॉलिंग मार्क पर।
फिरकी गोलंदाज
बिल्कुल, उंगली का जादूगर कहा जाता है इन्हें। और ये देखिए, कितना लंबा टन। जिस तरीके से रिक्शा वालों को अगर हम कहते हैं कि राइट ले लीजिए भैया, उसी तरीके से काफ़ी लंबा राइट ले लेता है वो। उसी तरीके से इनकी गेंद देखिए, कितना लंबा टर्न करती हुई। इनके पास टर्न पर कंट्रोल रखना ज़रूरी है। जिस तरीके से स्कोर दिखाया जा रहा है, स्कोर है ग्यारह रन। बबलिया की अगर बात करें तो हेयर स्टाइल का कलर देखिए, पर्सनैलिटी देखिए उनकी लाजवाब, बहुत ही बढ़िया। अगर तीन गेंदे डॉट निकालते हैं तो सतीश पाटिल की तरफ़ से दो सौ रुपए की इनामी राशि। और यहाँ पर देखिए बबलिया की पहली गेंद पर किया प्रहार, गेंद को किया out of the park, umpire का इशारा चार रन। बबलिया पर भरोसा जताया कप्तान ने, और देखिए कप्तान इस वक्त कान मंत्र दे रहे हैं। विशाल वैती अनुभव से भरपूर कैप्टन है, इन्होंने इस टीम को सजाया है, इस टीम को संवारा है। राजू भाई स्पोर्ट्स कोलीवाड़ा ये टीम बेहतरीन टीम, गोलू जैसे खिलाड़ी मौजूद, भावेश जैसे खिलाड़ी मौजूद, अजीत जैसे खिलाड़ी इनके पास मौजूद। साथ ही साथ अगर बात करें तो दुर्गेश जैसे डेंजर बैट्समैन, किरण जैसे एक होनहार खिलाड़ी, यानी खिलाड़ियों की कमी नहीं है, बहुत ही बढ़िया बढ़िया खिलाड़ी इनकी टीम में मौजूद है।
स्कोर जा पहुँचा है पंद्रह रनों पर। अगली गेंद फिर से एक बार बबलिया की। इस बार देखिए मिस टाइमिंग स्ट्रोक गेंद हवा में दो रन लेंगे ज़रूर। फुल एंड डिलीवरी थी, बड़ा हिट अगर लगा थे या रिवर्स स्ट्रोक करने की कोशिश की मेरे ख्याल से।
क्या जरूरत थी?
रिवर्स स्ट्रोक इस वक्त में रिवर्स स्ट्रोक जब सीधे बल्ले से रन नहीं बन रहे तो उल्टे बल्ले से कैसा बनाओगे आप? पहले सीधे बल्ले से रन बनाइए, मैच को ऑन करिए, मैच को शुरू करिए, उसके बाद रिवर्स स्ट्रोक के लिए। क्योंकि जिस वक्त आपकी निगाहें अगर गेंद पर टिकी हो, तभी खेला जाता है ये स्ट्रोक। आजकल जिस तरीके से दिवाली में नए नए तरीके के फटाके आते हैं, उसी तरीके से क्रिकेट में भी अलग अलग तरीके के फटाके नज़र आते हुए। बिल्कुल। अगली गेंद लेकर तैयार फिर से एक बार गेंदबाज। इस बार देखिए फुल एंड डिलीवरी थी, गेंद आती हुई मिड विकेट के क्षेत्र में, दो रन का डिमांड है, नजदीकी मामला हो सकता है, लेकिन विशाल वही थी। गेंद को सही तरीके से फ़ील्ड नहीं करते हुए। जब से महेंद्र सिंह धोनी टीम इंडिया के कैप्टन बने हैं, जितने भी हमारे टेनिस क्रिकेट के कप्तान होते हैं, वो स्टंप के पीछे ही खड़े हो जाते हैं। उसी तरीके का दृश्य विशाल वैती अंपायरिंग की भूमिका में कीपर की भूमिका में नज़र आते हुए। अंपायर्स की मैं ज़रूर प्रशंसा करूँगा, ठंडी के माहौल में गर्मा गर्म क्रिकेट आप तलक के अपने डिसीज़न के माध्यम से पहुंचाते हुए बहुत ही बढ़िया अंपायरिंग का प्रदर्शन। इस बार देखिए करारा प्रहार किया, गेंद आती हुई डीप एक्स्ट्रा कवर के क्षेत्र में, वहाँ पर किरण थोड़े से ज़रूर गेंद को फील्ड करने की चाहत में गिरते हुए और गेंद आउट ऑफ़ the park. बिल्कुल बबलिया को क्यों लाया गया था? इनके पास ऑप्शन में और भी गेंदबाज थे।
तेरा रन आया चार गेम
चार गेंदों में तेरह रन खर्च कर चुके हैं। चार गेंदों में तेरह रन है। ऑप्शन में बहुत सारे गेंदबाज थे। बबलिया को इसलिए लाया गया कि ये आने वाली जो बड़ी बड़ी मैचेस हैं, लगभग आने वाले सीज़न में आने वाले वक्त में ढाई लाख, तीन लाख की भी मैचेस हैं, उसमें एक अच्छा होनहार गेंदबाज तैयार हो जाए, इसलिए बबलिया को यहाँ पर यूज़ किया जा रहा है। बिल्कुल बहुत ही बढ़िया नज़ारा। और इस कलर की अगर बात करें, ये कलर ने ज़रूर इस प्रतियोगिता में प्रभावित किया है। और यहाँ देखिए, जोरदार अपील।
अरे बॉल तो फेंक अरे।
और विकेट का बताऊँ होता हुआ। अपील, यस, अपील देखने लायक होगी। क्या अपील की थी बबलिया ने? पूरी तरीके से hundred and one percent confidence से भरपूर थे कि इनर एज लगी है। विकेट का हुआ है पतंग। और यहाँ पर अपील की अगर बात करें, चार बार घूम घूम कर देखा उन्होंने अंपायर की तरफ़, लेकिन अंपायर ने अंतिम और आखिरी वक्त पर यहाँ पर डिसीज़न क्लियर किया। विकेट का पतंग।
काय तर नाव रे?
न्यू बैट्समैन विकेटों के बीच में प्रवेश करते हुए अयाज न्यू बैट्समैन। चलिए अयाज थोड़ा दौड़ते हुए चले जाए प्लीज़। नेक्स्ट मैच के टॉस के लिए रोशन आपके कैप्टन को भेजिए please. Ola sports Ola captain, एक बॉल बची है, टॉस की प्रक्रिया हम करेंगे पूरी, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा आपको यहीं पे खड़े रहना है।
तेवीस तेवीस.
तेईस रन। आजकल के यंगस्टर्स जो है वो कैलकुलेट नहीं करते। 40 प्लस के खिलाड़ी को अगर आप एक रन ज़्यादा बता दो, वहाँ से वो रिप्लाई देंगे, नहीं, इतना नहीं, इतना हुआ है। मैच को अपने माइंड में सेट करके रखते हैं कि कितने रन हुए, कितने क्या हुए। ये चीज़ सीखना ज़रूरी। अगर ये आप चीज़ नहीं सीखते हो तो फिर ये आपके लिए एक दुखदायक घोषणा होगी ये ज़रूर, मैं तो कहूँगा। दुखदायक बात ज़रूर होगी, क्योंकि ये कैलकुलेशन करना ज़रूरी होता है ग्राउंड के अंदर। क्रिकेट का मतलब ही यही होता है, कैलकुलेशन से क्रिकेट खेलें। इस बार ये बड़ा हिट लगाने की चाहत और चाहत हुई है पूरी। बबलिया महँगे साबित हुए। इस ओवर में खर्च किए इन्होंने लगभग सत्रह रन। स्कोर है सत्ताईस रन, यानी इस प्रतियोगिता का सबसे कम स्कोर अब तक के करने वाली टीम चार ओवरों में नए, बिल्कुल नव युवक टीम कासर वडोली। चलिए टॉस बॉक्स की तरफ़ आपको लिए चलते हैं, जहाँ पर हमारे साथी कमेंटेटर हेमंत पाटिल इस आने वाली मैच का टॉस का बॉस ज़रूर करेंगे कि कौन सी टीम टॉस जीती है, उसके बारे में आप तक के चर्चा ज़रूर पहुंचाएँगे। तो over to Hemant Patil. Captain, Ola captain, official call है। बिल्कुल यस सर, ये ओला टीम है, ये ओला टीम के कैप्टन है।
ओला टीमचा कॅप्टन.
ये जब तक कि आप दस बार सूचना ना दे तब तक कि नहीं पहुँचते। मैंने पहले ही कहा था इनिंग की समाप्ति के बाद ताबड़तोड़ खड़े रहना है। आपको एक बॉल पहले आना है रोशन, आप एक बड़े प्लेयर हो, आप एक बड़े सितारे हो, एक आप बड़े पैकर हो, तो इसलिए आपको रेडी रहना चाहिए, समय का आदर करें, ये चीज ध्यान में रखें। ये छोटी छोटी गलतियाँ आपके नाम पर दाग लगा सकती हैं, इसलिए कभी भी जो टाइम आपको दिया जाए वो टाइम पे आप पहुंचिए, टाइम का आदर करिए। टाइम म्हणजे पैसा, टाइम मने मनी। यस सर, चलिए टॉस बॉक्स की तरफ, वहाँ पर कैप्टन मौजूद है दोनों ही टीमों के। ढेर सारी शुभकामनाएँ हमारी तरफ से इस मैच के लिए। Over to Hemant Patil.
काय याने दोनच ती आणले ना हाराला यार.
काय नाव?
टॉस करूया.
काय नाव आहे याचं?
शाखा पाटील यांच्या शुभ हस्ते टॉस केला जाईल. दुसऱ्या फेरीतला हा दुसरा मॅच असेल. एका बाजूने ट्रिपल एस डीचे दुसऱ्या बाजूने आपण बघतोय नरेश स्पोर्ट्स. दोन्हीपैकी एक कॉल करायचा आहे. कोण बोलतोय? रोशन. नरेश स्पोर्ट्स कॉल आहे आणि D J triple S D J आलेला आहे. टॉस जिंकलेला आहे तो नरेश स्पोर्ट टीमने. निर्णय काय असेल आपला?
फिल्डिंग.
फिल्डिंग करण्याचा निर्णयाचा मागचं गेम प्लॅनिंग काय तुमचं?
रन चेस करू शकतो आम्ही.
काय चेंजेस तुमच्या टीममध्ये?
नाही नाही.
खूप खूप धन्यवाद. Best of luck Roshan toss तुम्ही हारलेला आहे. टॉस जर जिंकला असतं तर काय स्वीकारलं असतं?
फिल्डिंगच घेतली असती.
मात्र आता बॅटिंग करायचं आहे. समोरच्या टीमला एक टार्गेट द्यायचं आहे. काय वाटतंय की या नरेश स्पोर्ट टीम एक चांगला टीम आहे? किती टार्गेट दिलं तर एक सेफ टार्गेट असू शकतंय?
फिफ्टी प्लस
हा या मॅचमध्ये कुठला चेंजेस असेल तुमच्या टीममध्ये?
नाही सेम टीम खेळवली जाणार.
फक्त चार ओव्हरचा मॅच आहे. कुठले चार बॉलर वापरणार?
सुनील हर्षद स्वप्नील सतीश ठाकूर.
हे कसं वाटतंय आयोजन तुम्हाला?
खूप चांगलं आहे.
खूप खूप धन्यवाद and best of luck report from the toss box toss जिंकलेला आहे तो नरेश स्पोर्ट वडवली टीमने प्रथम त्यांनी फिल्डिंग घेतलेली आहे.
Thank you.
जाऊया आपण कॉमेंट्री बॉक्समध्ये ज्या ठिकाणी सज्ज आहेत कॉमेंटेटर सजाद शेख.
चलिए, सलामी बल्लेबाजी की जोड़ी विकेटों के बीच में प्रवेश करती हुई जीत के लिए लक्ष्य 28 रन है। इस मैच को जीत में कन्वर्ट करना है तो 28 रन बनाने ज़रूरी। टारगेट इज़ 28 रन. चलिए, टॉस की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। Best of luck Naresh sports और ओला टीम कैप्टन रोशन ठाकुर। क्या बात है, रोशन, बेस्ट ऑफ़ लक. ओला ने इससे पहले बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस किया, क्या परफॉर्मेंस था, लेकिन अब इनका मुकाबला है इस हाफ़ की सबसे कड़क टीम यानी स्ट्रॉन्ग टीम के साथ।
यस, सलामी बल्लेबाज के रूप में हम देख सकते हैं गोलू नॉन स्ट्राइक एंड पर, स्ट्राइक पर है हितेश। गोलू की बल्लेबाजी देखने तमाम दर्शक आए हैं इस वक्त। ग्राउंड जो भरा हुआ है गोलू के लिए भरा हुआ है। बिल्कुल कोलीवाड़ा स्टैंड देख सकते हैं, कोलीवाड़ा का जो स्टैंड है मिड विकेट के तरफ वो पूरा खचाखच भरा हुआ, खासकर गोलू के लिए। चलिए इस तालियों की गड़गड़ाहट के साथ मैच की होती हुई शुरुआत। पहली गेंद पटकी हुई गेंद थी, प्रहार करना चाह रहे थे लेकिन गेंद सही तरीके से रेंज में नहीं आई। गेंद रही इस वक्त डॉट के रूप में। गेंदबाजी की ज़िम्मेदारी संभाली है अभिजीत, जो कि परफेक्ट ऑलराउंडर हैं अपनी टीम की ओर से। गेंदबाजी भी अच्छी करते हैं, बल्लेबाजी भी। इस बार आड़े बल्ले से खेला है, खाली क्षेत्र में खेला गया स्ट्रोक और देखिए कोलीवाड़ा स्टैंड में ही गेंद परिवर्तित होती हुई चार रन। इस चार रन के साथ खाता ज़रूर खुला है। बिल्कुल गेंद काफ़ी समय तलक के हवा में रही, दर्शकों के बीच जाकर गिरती हुई ये गेंद। और यहाँ पर रनों की अगर बात करें तो चार रन के साथ खाता खुलता हुआ। अगली गेंद, इस बार स्ट्रेट ड्राइव किया था और यहाँ पर देखिए मिस फील्डिंग, ऐसा लगा गेंद काफ़ी समय तलक के हवा में रही। बिल्कुल अगली गेंद गोलू सामना करने के लिए तैयार होते हुए एक्शन रिप्ले में देख सकते हैं कि गेंद को हुआ क्या था। ये कांधों पर लगकर गेंद हवा में थी, उड़ी हुई थी, नज़र आई। अगली गेंद गोलू अकाउंट कैसा ओपन करते हैं गोलू, ये देखने वाली बात ज़रूरी। Out of the off stump जोरदार अपील, अपील पर यहाँ पर अंपायर पे दबाव बनाने की कोशिश, गोलू पर खासकर दबाव बनाने की कोशिश। ये चाहते हैं कि गोलू का विकेट जल्दी मिले क्योंकि ये डेंजर बैट्समैन है गोलू।
बिल्कुल कुछ कान मंत्र यहाँ पर ज़रूर दिया जा रहा है। नॉन स्ट्राइक हैंड के बैट्समैन ने ज़रूर कुछ कान मंत्र दिया है। गोलू इस मैच की समाप्ति ताबड़तोड़ चाहते हैं, क्योंकि अगर ये मैच ताबड़तोड़ खत्म होगा तो फिर उनका लंच मेरे ख्याल से डिनर ब्रेक वो ज़रूर लेंगे। अगली गेंद। एक और बड़ा hit out of the off stump खेलने की कोशिश, गेंद रही सुरक्षित डॉट के रूप में। अगली गेंद, फिर से एक बार गोलू सामना करने के लिए सज्ज होते हुए। गोलू बड़े हिट के साथ आगाज़ करना चाह रहे हैं। बड़े इस हिट के साथ स्ट्रोक जड़कर अपना खाता ज़रूर खोलना चाह रहे हैं। और देखिए, ये है गोलू। इसके बल्ले से निकलता हुआ ब्रांडेड स्ट्रोक। ये है गोलू का ब्रांड। अंपायर का इशारा चार रन। मैंने पहले ही कहा था, ये खिलाड़ी बड़े हिट के साथ ही आगाज़ करेगा, बड़े हाई हिट के साथ ही शुरुआत करेगा और उसी तरीके का दृश्य यहाँ पर देखने मिलता हुआ। स्कोर ने लगाई छलांग, स्कोर जा पहुँचा है इस वक्त नौ रनों पर, पुल किया और सक्सेसफुल किया चार रनों के लिए। इस चार रन के साथ स्कोर नौ रनों पर परिवर्तित होता हुआ, नौ रनों पर दर्शाता हुआ स्कोर गोलू की अगर बात करें तो तीन गेंदों में चार रन इन्होंने जड़े हैं, एक ओवर की हुई है इस वक्त समाप्ति और एक ओवर की समाप्ति के बाद रनों की जो रन संख्या है वो नौ रन। मेरे साथी स्कोरर बताते हुए कि बची हुई अठारह गेंदों में उन्नीस रन की ज़रूरत। तीन ओवर की समाप्ति के बाद नव युवक टीम कासर वडोली की टीम का स्कोर जो था वो था लगभग दस रन। और खर्च किए संदेश जिनसे प्यार प्यार से जिन्हें बबलिया कहा जाता है, सत्रह रन। चलिए, लेकिन आने वाले वक्त में वो ज़रूर अच्छे गेंदबाज के रूप में उभर कर आएँगे। यह आशा और उम्मीद उनके कप्तान ने उन पर ज़रूर जताई है। बल्लेबाजी की कमान पर है एक विस्फोटक बल्लेबाज हितेश। सामना करेंगे नए गेंदबाज का यतीन। यतीन की ये गेंद। This is a beautiful delivery yes अगर ये टीम 40 से 45 रन बनाती तो ये स्कोर भारी पड़ सकता था, क्योंकि इनके पास बॉलिंग अटैक बहुत अच्छा है। देखिए, टप्पा और लाइन बहुत अच्छी। यतीन की अगर बात करें तो फुल पावर के साथ गेंदबाजी कर रहे हैं, अच्छी लय में गेंदबाजी कर रहे हैं, अच्छे टप्पे की गेंदबाजी इनकी देखने ज़रूर मिलती हुई और इस वक्त गेंद रही डॉट के रूप में। अगली गेंद लेकर तैयार फिर से एक बार गेंदबाज अपने बॉलिंग मार्ग पर यतीन।
ओ हो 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 what a delivery this is a beautiful delivery मैंने पहले ही कहा था, यहाँ पर हेमंत, अगर ये 40 से 45 रन बनाते तो फिर टारगेट बहुत बड़ा नज़र आता, क्योंकि इनकी बॉलिंग अटैक देखिए, पहली ओवर भले से नौ रन की हुई है, दो चौके देखने मिले हैं, लेकिन दूसरी ओवर में यतीन ने यहाँ पर प्रभावित ज़रूर किया है। इस गेंदबाज ने प्लेन एक्शन और गति के महारथी अपनी टीम की ओर से गेंदबाजी करते हुए, बहुत ही बढ़िया। इस बार बड़ा हिट लगाने की चाहत, गेंद हवा में, खूबसूरत कैच, विकेट का पतंग, यतीन को मिलती हुई सफलता। खूबसूरत कैच, गेंद काफ़ी समय तक के हवा में रही और इस कैच को लपका है सिराज ने। अगली गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पर यतीन ने बहुत ही बढ़िया प्रभावित किया है। जीत के लिए रनों की जो ज़रूरत है, पंद्रह गेंदे उन्नीस रन। पंद्रह गेंदे उन्नीस रन, मैच का सिचुएशन इस प्रकार का इस वक्त नज़र आता हुआ सबकी निगाहें गोलू पर हैं कि गोलू किस प्रकार का परफॉर्मेंस करते हैं, क्योंकि गोलू के ऊपर ज़िम्मेदारी बढ़ती हुई इस विकेट के बाद। यतीन की अगर बात करें तो लाजवाब गेंदबाजी करते हुए नज़र आए। अब तक के यतीन तीन गेंदें कर चुके हैं, एक भी रन खर्च नहीं किया है। अच्छी लाइन और लेन की गेंदबाजी वो करते हुए इस वक्त दिख रहे हैं। इस बार देखिए, आड़े बल्ले से खेलने की चाहत, गेंद रही डॉट के रूप में। अगर दो गेंदें और डॉट करते हैं तो ये पहले खिलाड़ी होंगे जो कि मैडन ओवर करने वाले खिलाड़ी के रूप में जाने और पहचाने जाएँगे और इन्हें सेलफोन ज़रूर प्रदान किया जाएगा इस मंच के माध्यम से, यानी नरेश स्पोर्ट्स और ट्रिपल एस डीजे के माध्यम से यहाँ पर सेलफोन ज़रूर प्रदान किया जाएगा। अगली गेंद नितिन लेकर फिर से सज्ज होते हुए यतीन। ओ what a delivery, perfect yorker, विकेटों का पतंग होता हुआ और गोलू जैसे खिलाड़ी की इनिंग की हुई है समाप्ति। मैच इस वक्त आहिस्ते आहिस्ते खसक कर जा पहुँचा है। तेरह गेंदे उन्नीस रन। दुर्गेश न्यू बैट्समैन के रूप में विकेटों के बीच में प्रवेश करते हुए मैन ऑफ़ द सीरीज़ की हम बाइक देख सकते हैं। मैन ऑफ़ द सीरीज़ की बाइक माननीय श्री संतोष जी भोईर साहब की तरफ़ से प्रदान की गई है। एक्टिवा फाइव जी बिल्कुल महाराष्ट्र माथाडी कामगार उप अध्यक्ष माननीय श्री संतोष जी भोईर साहब, इनकी तरफ़ से ये गिफ्ट हैम्पर ज़रूर रखा गया है मैन ऑफ़ the series के लिए। अब देखने वाली बात यह है कि इस वक्त मैच का सिचुएशन तेरह गेंदे उन्नीस रन मैच में लाकर खड़ा कर दिया है। यहाँ पर राजाबाई स्पोर्ट्स कोलीवाड़ा की टीम ऑपोजिट टीम को हल्के में ले रही थी और ये हल्कापन भारी पड़ता हुआ। मैच आ चुका है तेरह गेंदे उन्नीस रन। अगर ये चालीस रनों तक के आंकड़ा रहता तो फिर मैच की दशा और दिशा कुछ और होती। बिल्कुल, ये डॉट डिलीवरी अगर गिरती है तो फ़र्स्ट मैडन ओवर का कीर्तिमान यतीन अपने नाम कर सकते हैं। लेकिन बल्लेबाजी की कमान पर भेजा गया दुर्गेश को। एक चतुर बल्लेबाज हैं ये ज़रूर। मैडन ओवर की लास्ट बॉल होगी या नहीं, ये देखने वाली बात ज़रूरी। और यहाँ पर देखिए, चतुराई दिखाई एक रन के साथ मैडन ओवर जो करने का इरादा ज़ाहिर किया था, वो इरादा इस वक्त पूरी तरीके से नस्तो नाबूद होता हुआ। बारह गेंदे जीत के लिए अठारह रन। ऐसा लगा शुरुआती दौर में कि मैच समाप्त होगा कम गेंदों में, कम ओवर्स में, लेकिन ये है नव युवक टीम। यस, जब नामी नवक के साथ जुड़ा है तो बिल्कुल ये नई टीम उभर कर आती हुई। देखिए, पहली ओवर में अब यहाँ पर अभिजीत ने खर्च किए थे नौ रन और दूसरी ओवर में यतीन ने दो विकेटें लेकर एक रन खर्च किया है। क्या बेहतरीन गेंदबाजी, बहुत ही बढ़िया। मैच का सिचुएशन है बारह गेंदे, अठारह रन, नौ रन प्रति ओवर के अनुसार बल्लेबाजी करनी है। अजीत जो कि नॉन स्ट्राइक हैंड पर है, दुर्गेश इस वक्त उन्हें नॉन स्ट्राइक हैंड पर जाना पड़ेगा। स्ट्राइक होगी इस वक्त अजीत के पास। चलिए मैच को ताबड़तोड़ ऑन करें, टाइम वेस्ट ना करना है, टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करना है। गेंदबाजी की ज़िम्मेदारी संभाली है संजय ने। संजय के हाथों में गेंद थमाई गई है, संजय को गेंद दी गई है और उन पर भरोसा जताया गया है। जिस तरीके से यतीन ने गेंदबाजी की है उसी तरीके से यहाँ पर गेंदबाजी करनी होगी, तब जाकर बात बनेगी, नहीं तो फिर ये बल्लेबाज अगर खुलकर खेलने पर आ गए तो फिर ये रनों की जो रन संख्या है वो छोटे आंकड़े में तब्दील होगी। आज इस प्रतियोगिता का सबसे लो स्कोर माना गया 27 रन, और उस 27 रन को देखिए किस तरीके से सेव किया है, बहुत ही बढ़िया तरीके से, लाजवाब। गेंदबाजों की मैं प्रशंसा जरूर करूँगा। पहली ओवर नौ रन, दूसरी ओवर एक रन, दो विकेट चटके हैं यतीन ने, मैच में लाकर खड़ा कर दिया है। चलिए fielding unit team, first warning umpire की तरफ़ से आती हुई टाइम को लेकर। यस, फ़र्स्ट वार्निंग कैप्टन, ये फ़र्स्ट वार्निंग है आपको। सेकेंड वार्निंग डायरेक्ट आपको यहाँ पर पेनल्टी घोषित की जाएगी, ये चीज ध्यान में रखिएगा।
इस बार करारा प्रहार, गेंदबाज पे अत्याचार, गेंद जाती हुई डीप लॉन्ग ऑन और लॉन्ग ऑफ़ के बीच की जो दरार थी उसमें से फरार चार रनों के लिए। ब्यूटीफुल स्ट्रोक, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही उमदा, बहुत ही शानदार चौका इस वक्त ज़रूर देखने मिलता हुआ। ऑन द राइट स्ट्रोक को खेला था और गेंद वन बाउंस बाउंड्री लाइन के बाहर चार रन। बिल्कुल लॉफ्टेड स्ट्रोक ज़रूर देखने मिलता हुआ। चार रन के साथ आंकड़ों में तब्दीली, चौदह रन स्कोर कार्ड पर जीत के लिए ग्यारह गेंदे चौदह रन। अगली गेंद लेकर तैयार गेंदबाज फिर से एक बार, इस बार देखिए एक और प्रहार, एक और अत्याचार, गेंद जाती हुई आउट ऑफ़ द पार्क, छह रन। मैच का नक्शा ही बदल दिया है इस वक्त आते ही साथ अजीत ने। क्या ताबड़तोड़ बल्लेबाजी, दो गेंदों में दस रन जोड़ लिए। मैच का जो दबाव था, प्रेशर था, उसे रिलीज़ कर दिया। अब दस गेंदें बची हैं, आठ रन की ज़रूरत है इस मैच को जीत में कन्वर्ट करने के लिए। दस गेंदे आठ रन। नेक्स्ट मैच दोस्तों कहीं ना जाइएगा, नेक्स्ट मैच खिलाया जाएगा एक धमाकेदार टीम जिन्होंने एक एक मैच जीते हैं, वो टीम है इस वक्त नरेश स्पोर्ट्स और ओला स्पोर्ट्स ओला। अगली गेंद लेकर तैयार फिर से एक बार गेंदबाज, इस बार देखिए फिर से एक बार प्रहार किया, खाली क्षेत्र में खेला गया स्ट्रोक, दो रन लेना चाह रहे हैं और दो रन यहाँ पर कंप्लीट ज़रूर किए हैं। इस दो रन के साथ रनों की जो रन संख्या है वो दर्शाती हुई बाईस रन। रेली स्प्रे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कमेटी मेंबर्स रेली स्प्रे की थोड़ा व्यवस्था करें प्लीज़, जो कि खिलाड़ी को चोट लगी हुई है उसे rally spray, yes sir rally spray मंगाया गया है, कुछ ही समय में आपके पास पहुंचेगा ज़रूर। अगली गेंद और ये है अभी बिल्कुल अजीत, क्या स्ट्रोक जड़ा है, आउट ऑफ़ द पार्क, छह रन। मैच की हुई है समाप्ति, इस मैच को जीत में कन्वर्ट कर लिया है पूरी तरीके से। और इस मैच के मैन ऑफ़ द मैच कौन रहे? यस सर, इस मैच के मैन ऑफ़ द मैच रहे तीन नाम है यहाँ पर हमारे पास मैन ऑफ़ द मैच के लिए, भावेश, गोपाल और संदेश और अजीत। ये तीन नाम, चार नाम हैं, लेकिन यहाँ पर मैन ऑफ़ द मैच.